सबसे पहले हम कुछ बेसिक पॉइंट्स को देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। तो RBI क्या है? Reserve bank of India एक सेंट्रल बैंक है। तो central bank of India India की सेंट्रल बैंक है, मेन बैंक है, ये अपेक्स बॉडी है। और RBI कब इस्टेब्लिश हुई थी? तो RBI की जो इस्टेब्लिशमेंट के ईयर है वो फर्स्ट अप्रैल 1935 है। और RBI का जब एक्ट फ्रेम हुआ था वो एक्ट कब बना था? 1934 में। तो पहले एक्ट आ गया, then RBI establish हुई। सो RBI किसकी रिकमेंडेशन पे इस्टेब्लिश हुई थी? तो हिल्टन यंग कमीशन जो थी उनकी रिपोर्ट और उनकी रिकमेंडेशन के बेसिस पे RBI की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। तो पहले एक्ट बना, then establishment हुई। तो इनिशियली सेंट्रल ऑफिस कहाँ पे था RBI का? कोलकाता में था, जो कि 1937 के बाद परमानेंटली शिफ्ट हो गया मुंबई में, राइट। RBI कैसी है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू फुली ओन्ड है। लेकिन जब RBI की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी तो उस टाइम पे RBI प्राइवेट जॉइंट और स्टॉक कंपनी थी, मतलब ये प्राइवेटली होल्ड की गई थी और ये एक जॉइंट स्टॉक कंपनी थी। लेकिन बाद में जब बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ तो उस टाइम पे RBI को नेशनलाइज किया गया और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू फुली ओन्ड कर ली गई, right. It is also known as bankers bank. और अगर हम प्रेजेंट टाइम की बात करें तो इस टाइम RBI के गवर्नर कौन है? श्री श्री शक्तिकांत दास, जो कि एक आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं, राइट। तो आगे हम देखते हैं RBI के बारे में कि इसकी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी मैनेजमेंट कैसी है। तो जो पूरी RBI की मैनेजमेंट है वो कैसे मैनेज की जाती है? सेंट्रल बोर्ड और लोकल बोर्ड के थ्रू मैनेज की जाती है। अब सेंट्रल बोर्ड में कौन-कौन से लोग होते हैं? तो सेंट्रल बोर्ड को जो अपॉइंटमेंट होती है वो कौन करती है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है। वहाँ पे एक गवर्नर और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं, राइट, जिनके अपॉइंटमेंट कितने, उनका जो टाइम टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है? फाइव ईयर्स का। तो वन गवर्नर की जो बात कर रहे हैं वो कौन है इस टाइम पे? श्री शक्तिकांत दास हैं। और जो चार डिप्टी गवर्नर की बात करते हैं तो वो कौन है? तो वो हैं आपके एम राजेश्वर राव, जो कि 2020 में इलेक्ट हुए हैं, अभी अपॉइंट हुए 2020 में। और बीपी कानूनगो, उसके अलावा एम के जैन है, एम डी पात्रा हैं। तो ये चार डिप्टी गवर्नर हैं जो कि अपॉइंटेड हैं और इनका कार्यकाल जितना है पाँच साल का है। इसके अलावा द टेन अदर डायरेक्टर्स भी होते हैं जिनको कौन नॉमिनेट करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही नॉमिनेट करती है। और ये जो चार डायरेक्टर्स होते हैं इनका जो टेन्योर होता है वो फोर इयर्स का होता है और ये अलग-अलग फील्ड से आते हैं, जैसे कि कोई इकोनॉमिस्ट हो गया, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट हो गया, पर ये अपने अपने फील्ड में बहुत ही फेमस पर्सनालिटी होते हैं। तो टेन डायरेक्टर्स जो होते हैं वो आ जाते हैं। और कौन आता है? चार डायरेक्टर्स आते हैं जो कि नॉमिनेट किए जाते हैं लोकल बोर्ड से। तो चार इनकी लोकल बोर्ड होती है, सो चार लोकल बोर्ड से चार डायरेक्टर्स आ जाते हैं और इनका टेन्योर कितना होता है? फाइव इयर्स का होता है। उसके अलावा गवर्नमेंट का एक ऑफिसर होता है जो कि जितनी भी सेंट्रल बोर्ड की मीटिंग्स होंगी उसको अटेंड करेगा। इनका कोई टेन्योर फिक्स नहीं होता है कि वो कितने साल के लिए रहेंगे।
आ, लेकिन हाँ, इनके पास कोई वोटिंग की पावर नहीं होती है। तो ये सिर्फ गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव की तरह आप समझ सकते हैं कि गवर्नमेंट का एक ऑफिसर होगा जो हर मीटिंग में रहेगा, प्रेजेंट रहेगा, राइट। पर इनके पास वोटिंग की पावर नहीं होती है और कोई कार्यकाल का टाइम भी फिक्स नहीं होता है। सो सेंट्रल बोर्ड जो होता है वो साल में छः बार, कम से कम छः बार उनकी मीटिंग होनी चाहिए। एटलीस्ट सिक्स टाइम्स वो एक साल में मीट कर रहे हों सेंट्रल बोर्ड्स। इसके अलावा भी गवर्नर जब चाहेगा, जब उनको लगेगा कि ज़रूरी है, वो इनकी मीटिंग को कॉल कर सकते हैं। तो ये तो हो गया सेंट्रल बोर्ड। अब बात करते हैं लोकल बोर्ड की। सो लोकल बोर्ड की बात अगर करते हैं तो चार रीजन्स होते हैं। अब कंट्री में इनके चार रीजन्स हैं और वहीं से चार जो है लोकल बोर्ड की बात कही जा रही है। कौन कौन से हो गए रीजन? एक तो मुंबई हो गया, कैलकाटा हो गया, चेन्नई हो गया और आपका न्यू दिल्ली हो गया। तो हर एक से एक डायरेक्टर होते हैं, चारों बोर्ड से एक डायरेक्टर होते हैं जो जितने भी रीज़न है, और हर बोर्ड में पाँच मेंबर रहते हैं। तो ईच बोर्ड कंसिस्ट फाइव मेंबर्स। तो मुंबई के अलग, कैलकाटा के अलग, चेन्नई के अलग, न्यू दिल्ली की अलग होगी, ठीक है। तो चार ये आपके हो गए लोकल बोर्ड्स होते हैं, चार रीजन से होते हैं। उसके अलावा इनके अपॉइंटमेंट कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। इनका जो टेन्योर होता है वो कितने सालों का होता है? फोर इयर्स का होता है। So the main function is to advise central board on local matters and deal with the management of the regional commercial transaction. तो ये जो लोकल बोर्ड होती है अलग अलग रीजन की जो होती है, वो क्या करती है? सेंट्रल बोर्ड को एडवाइस करती है उनके मेन Functions में, और साथ ही जो उनके रीजन में जो भी कमर्शियल ट्रांजेक्शन हो रहे होते हैं उनके Management को वो डील करती है, पूरी Management करती है उसकी। तो ये तो इनका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हो गया। इसको फ्रेम करके देखते हैं तो मेनली RBI के क्या हो गए, दो हो गए, एक तो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो गए और दूसरा क्या हो गया, लोकल बोर्ड हो गई। तो लोकल बोर्ड तो चार रीजन हो गए आपके, राइट, वहाँ से जाती है और पाँच मेंबर होते हैं ईच में और वो उनका कार्यकाल भी आपका डिसाइडेड होता है। सेंट्रल बोर्ड की बात करते हैं तो सबसे पहले कौन आ जाते हैं, आपके गवर्नर आ जाते हैं। Then कौन आ जाता है, आपके डिप्टी गवर्नर आ जाते हैं जो कि चार होते हैं, राइट। Then आपके एग्जीक्यूटिव गवर्नर होते हैं। इसके अलावा इनका ट्रेनिंग डिपार्टमेंट भी होता है। तो ट्रेनिंग डिपार्टमेंट की बात करें तो मतलब RBI क्या करती है, अपने स्टाफ को टाइम टू टाइम टेक्नोलॉजी से एडवांस करने के लिए आप ये क्या करती है, बैंकों को अपडेट करती रहती है। तो इनके तीन बेसिकली इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं, जैसे बैंकिंग ट्रेनिंग कॉलेज मुंबई में है, इसके अलावा college of agricultural banking Pune में है और एक और आपका रिजर्व बैंक स्टाफ कॉलेज जो कि चेन्नई में है। तो ये पूरा इनका ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप है RBI का, राइट। सो अब हम क्या करते हैं, RBI के फंक्शन की बात करते हैं, लेकिन साथ में देखिए सेंट्रल ट्रेनिंग डिपार्टमेंट के अलावा जो है सेंट्रल ऑफिस डिपार्टमेंट भी इनका होता है, जिसमें स्टाफ मेंबर्स होते हैं जो हेल्प कर रहे होते हैं, ऑफिस स्टाफ।